नेक्स्ट क्वेश्चन है Maharashtra SET का है 2019 का क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 72 आप लोग देखिए। 72 भी डायरेक्टली फॉर्मूला बेस्ड है, तो मैं फॉर्मूला आप लोग को शो कर दे रहा हूँ। फॉर्मूला जो सेकंड नंबर फॉर्मूला है इसको आप लोग देखिए, ठीक है। Lagrangian equation of motion, ये सेकंड ऑर्डर ODE होता है, ठीक है। इसमें जो कैलकुलस ऑफ वेरिएशन हम लोग पढ़ते थे ना, आयलर Lagrange इक्वेशन, ये सिमिलर वैसे ही है, ठीक है। तो अब इसको अप्लाई करके हम लोग करते हैं प्रॉब्लम्स अपना। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे टर्म यूज किया है the quantity that is conserved, okay. मान लो कंजर्व की जगह ना आपके पास और भी सिमिलर कीवर्ड्स हैं जिसको यूज कर सकता है। क्या कीवर्ड्स है मैं आपको डिस्प्ले कर दे रहा हूँ, ज्यादा कंफ्यूज नहीं होना है। टर्म बदले एग्जाम में ना तो कोई फर्क नहीं पड़ना। देखो साइक्लिक बोल सकता है, इग्नोरेबल बोल सकता है, कंजर्व क्वांटिटी बोल सकता है, ठीक है। तो वहां पे कंजर्व पूछा हुआ है। अच्छा, कंजर्व क्या होता है, सिंपली आप देखें तो जो डेल एल अपन में डेल क्यू डैश डॉट हम लोग ले रहे हैं, इसको हम लोग क्या कांस्टेंट या फिर कांस्टेंट ऑफ मोशन बोलते हैं, ठीक है। इसी को दूसरे तरीके से हम लोग पी भी बोलते हैं, ठीक है, और इसी को हम लोग कंजर्व भी बोलते हैं। तो इतना टर्मिनोलॉजी आपको नहीं जानना है। क्वेश्चन हम लोग करते हैं। क्वेश्चन में यहाँ पे दिया आपको अब क्या देखना है, एक बार एक फॉर्मूला आप लोग रिकॉल करिए। फॉर्मूला सेकंड नंबर देखिए आप लोग, इसमें कंजर्व्ड मतलब क्या, हमें कांस्टेंट दिखाना है। इस क्वेश्चन में कंजर्व्ड मतलब हमें दिखाना है कि कांस्टेंट कौन होगा, that is इसमें से ए या फिर ए फिर ए फिर ए, इनमें से कौन सा कांस्टेंट होगा। तो उसके लिए हमें क्या पहले डिस्प्ले शो करना होगा हमारे क्वेश्चन में कि पहला नंबर तो ए वाला पोर्शन जीरो हो जाए, ठीक है। ए पोर्शन जीरो हो जाएगा तो आपके पास ए वाला बचेगा, ए बचेगा तो ए इक्वल टू जीरो हो जाएगा, ए इक्वल टू जीरो हो जाएगा। इसका मतलब अब किसी का डेरिवेटिव करना इक्वल टू जीरो रहा, that is a वाला चीज कांस्टेंट हो जाएगा, तो ए कांस्टेंट हो जाएगा तो हमारा कंजर्व्ड मिल जाएगा। तो अब हम अपने प्रॉब्लम में करते हैं कि हमारे प्रॉब्लम में ये चीज कैसे गिवन है। तो पहले यहाँ पे देखिए वेरिएबल्स कौन कौन दिया हुआ है। तो हमारे क्वेश्चन में वेरिएबल क्या है, आर है, थीटा है एंड फाई है। देखिए आर थीटा फाई एंड इनके डॉट वाले टर्म मतलब डेरिवेटिव वाले टर्म कौन कौन मेंशन है। तो यहाँ पे देखिए are mention है, थीटा डॉट मेंशन है एंड फाई डॉट मेंशन है। ओके, यहाँ पे आर भी सिंगल में आया हुआ है, यहाँ पे थीटा भी सिंगल में आया हुआ है, बट ए फाई कहीं भी सिंगल में नहीं आया हुआ है, ठीक है। जैसे इसमें भी देखिए ए आर का है, आर थीटा का टर्म है, ए थीटा का टर्म है, फाई जहां आया है इसके साथ, मतलब इन तीनों के साथ है, सिंगल में कहीं नहीं आया है ना। इसका मतलब अगर इस क्वेश्चन को अगर डेल एल को डेल फाई हम करें तो क्या हो जाएगा, जीरो दे देगा। क्लियर, तो जीरो दे देगा। तो जो मैंने फॉर्मूला डिस्प्ले किया था आपको, इस फॉर्मूला में हमें क्या पता चल गया कि ए वाला जीरो तो हमने कर दिया, किसके लिए किया, Q equal to 5। अच्छा, यहाँ पे QI से आप कंफ्यूज मत होना, QI क्या है मैं यहाँ पे जस्ट अपने प्रॉब्लम में रिकॉल करवा दे रहा हूँ। देखो Q1 को आप ले लो R, Q2 को ले लो थीटा एंड Q3 को ले लो 5। क्लियर, तो ये तीनों हो गया। तो यहाँ पे मान लो हमारा काम किसके लिए बन रहा है, Q3 के लिए बन रहा है, तो Q3 के लिए बन रहा है, तो इस फॉर्मूले से फिर से हम लोग एक बार आते हैं। यहाँ पे हमें ए किसके लिए काम बन गया, Q फाई थ्री के लिए, फाई के लिए काम बन गया ना, तो फाई के लिए इसका मतलब फाई डैश के रेस्पेक्ट में क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए। तो एक बार देखते हैं, तो यहाँ पे अगर ए, तो यहाँ पे ए जीरो हो गया किसके लिए, क्यू इक्वल टू फाई के लिए। तो यहाँ पे अब ए वाला पोर्शन हमारा पूरा जीरो हो जाएगा, तो पूरा जीरो हो जाएगा मतलब डेल एल अपॉन में del phi dot equal to constant हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए del phi, del L upon में डेल फाई इक्वल टू हो जाएगा कांस्टेंट, ठीक है। कांस्टेंट मतलब क्या, कंजर्व्ड है, ठीक है। तो देखिए कौन सा ऑप्शन ट्रू है, constant, constant that is conserved. तो डेल एल अपॉन में del phi dot, del L upon में del phi dot, option C. तो आपका ऑप्शन सी ट्रू हो जाएगा। ओके, कुछ नहीं आपको करना है बस। अच्छा, किसी को पीडीएफ चाहिए तो आप बता सकते हैं, मैं आपको सेपरेटली भेज सकते हैं, आप बोलेंगे तो ग्रुप में भी पोस्ट कर दें। आपको बस ये Lagrangian का इक्वेशन को अप्लाई करना था और कुछ नहीं करना था। इवन तो यहाँ पे भी बस ऑब्जर्व करना था कि आप क्या करोगे कि पोर्शन जीरो हो जाए और जिसके लिए जीरो हो रहा उसी का डेरिवेटिव वाला कांस्टेंट हो जाएगा। ओके, तो thank you.